आजसू के नेता और bjp के कुछ नेता परसों राष्ट्रपति से मुलाकात करके आए हैं। झारखंड संबंधित जो भी इशू तत्कालीन अभी चल रहा है और जेपीएससी का मुद्दा जो तुल पकड़ा, तो सभी मुद्दों को लेकर राष्ट्रपति से मिले और अपनी बातों को रखे। इस वक्त हमारे साथ आजसू के सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी जी हैं। किन किन इशू को रखे राष्ट्रपति के पास आप लोगों ने?
देखिए, झारखंड के और ज्वलंत मुद्दे जो हमारे हैं उस क्षेत्र के, उन सब विषयों को लेकर जो काफ़ी दिनों से लंबित है, लोग आंदोलन कर रहे हैं और उसका परिणाम कुछ नहीं रहा, तो इसलिए अंतिम में हम लोगों ने निर्णय लिया कि राष्ट्रपति से मिलकर अपनी बात को रखेंगे ताकि उस पर जल्द से जल्द कार्रवाई हो। और इसमें दो तीन चार विषय थे जिसको लेकर हम लोगों ने राष्ट्रपति से मिला और जिसमें ज्योतिर्मय सिंह महतो पुरुलिया एमपी, विद्युत वरण महतो जमशेदपुर एमपी और लंब डॉक्टर लंबोदर महतो गोमिया के विधायक। और इसमें मुख्य रूप से इशू हम लोगों का था तत्काल में जो भाषा को लेकर काफ़ी विवाद चल रहा है, भाषा को लेकर लोग काफ़ी आंदोलन कर रहे हैं, सड़क पर लोग उतर रहे हैं। जो झारखंड में जो जो झारखंड का जो क्षेत्रीय भाषा है, उस भाषा में जो बिहार की भाषा को जो जोड़ने का प्रयास किया गया है, उससे लोगों को लोगों में काफ़ी आक्रोश है। मगही, भोजपुरी, अंगिका, मैथिली, जो ये चार भा बिहार का भाषा, और ये भाषा बिहार में मान्यता नहीं मिला है। इन भाषाओं को बिहार में पहला तो बिहार में ही मान्यता नहीं मिला जो और आज झारखंड में मिल रहा है। ये इसके लिए झारखंड के लिए बहुत ही दुर्भाग्य का विषय है, इसलिए लोग काफ़ी आक्रोशित हैं, लोग जगह जगह पर आंदोलन कर रहे हैं। दूसरा विषय था ओबीसी को 27 परसेंट का आरक्षण देने का मांग था। वो अभी पूरे <clears throat> केंद्र सरकार ने अपने केंद्रीय जितने भी संस्था सभी में लागू किया, लेकिन झारखंड में अभी तक लागू नहीं हुआ, सिर्फ आश्वासन ही मिलता रहा। उस उस विषय को हम लोगों ने किया। और तीसरा विषय था हम लोगों को एसटी में शामिल करने का। वहाँ के कुर्मी को जो काफ़ी लंबे समय से आंदोलन है हो रहा है और कई एक बार लोगों ने अपना प्रस्ताव भी रखा है, लेकिन अभी तक उस पर कोई सुनवाई नहीं है। उस विषय को लेकर हम लोगों ने। और चौथा विषय था हम लोगों का जो जेपीएससी है, जेपीएससी में जो गड़बड़ी हुआ और जिस प्रकार का रिजल्ट आया, जिस प्रकार का प्रतिक्रिया आया, जिस प्रकार छात्र लोग सड़क पर उतरे, काफ़ी गड़बड़ी हुआ था। उस विषय को भी हम लोगों ने राष्ट्रपति महामहिम को हम लोगों ने लिखित तौर पर हम लोगों ने दिया है ताकि इस पर कार्रवाई हो, नहीं तो आगे आने वाले समय में और उग्र हो सकता है। भाषा में कभी उग्र आंदोलन होगा या उसको रोकने के लिए जल्द से जल्द उसको रोकने का प्रयास करें। और जो झारखंड का भाषा है, झारखंड के लोग हैं, जो हमारा संस्कृति है, जो हमारा पहचान है, उसको झारखंड की जो अस्मिता है उसको बचाने के लिए हम लोगों ने महामहिम से मिला।
शायद इसका ही असर देखने को मिला है, क्योंकि अमिताभ चौधरी जो उसकी सुप्रीमो है उनको बजाते दिल्ली तलब आज किया गया है दो बजे मुलाकात।
न, निश्चित तौर पर महामहिम राष्ट्रपति से जब हम लोगों ने मुलाकात की तो उन्होंने आश्वासन दिया था कि यदि हमने हम जल्द से जल्द इस पर संज्ञान लेंगे और उसी के तहत उनको बुलाया गया वस्तु स्थिति के बारे में जो हुआ है उसकी जानकारी के लिए उन्होंने बुलाया।
एक आखिरी सवाल है, कांग्रेस के जो पूर्व आप कह सकते हैं कि प्रभारी था आरपीएन सिंह, वो तो bjp में शामिल हो गए हैं, अभी उत्तर प्रदेश से चुनाव भी लड़ रहे हैं। नए प्रभारी अमिताभ चौधरी को बुलाया गया, उसके बाद एक अहम बैठक और एक, एक अहम मुलाकात कह सकते हैं कि राहुल गांधी से। क्या लगता है कि जो पहले दो खेमे में कांग्रेस बटी हुई थी, क्या अब वो सॉर्ट आउट हो जाएगा कि वही स्थिति रहेगा?
नहीं, देखिए, वो तो उनका अंदरूनी मामला है कांग्रेस पार्टी का, लेकिन कांग्रेस पार्टी में भी काफ़ी विवाद रहा और अभी सभी लोग राहुल गांधी से भी मिलने आए थे, वो भी उसमें भी दूराभास, एक तरफ बोलते हैं गठबंधन धर्म पालन करना है और दूसरे तरफ बोलते हैं कि जो अपना नीति है और जो उन्होंने घोषणा पत्र में जो दिया है उसको सख्ती से लागू करना, ये उन्होंने राहुल गांधी का बयान आया। तो हम तो चाहेंगे कि Hemant Soren भी जो अपने चुनावी वादा किया था और कांग्रेस भी चुनावी वादा किया था चुनाव के समय और जनता उनको वोट भी दिया और उनकी सरकार भी बनी। अभी अढ़ाई साल होने जा रहा है, लेकिन अभी तक एक भी घोषणा पत्र का अमल नहीं हो, चाहे बेरोजगारों को रोजगार देने का बात था, पाँच लाख लोगों को नौकरी देंगे, नियुक्ति वर्ष मनाया था, लेकिन अभी तक कोई परिणाम नहीं। बिजली बिल सौ यूनिट माफ़ करना था, अभी तक नहीं हो पाया। माफ़ क्या होगा, और उल्टा लॉकडाउन के समय में एक लोग नहीं कर पाया तो उनका लाइन काट दे रहा है, उनको जेल भेज दिया जा रहा है, उनको फाइन किया जा रहा है। तो इस तरह से एक भी योजना अभी तक और एक भी घोषणा पत्र का जो उन्होंने लोगों से चुनाव के समय में मंच पर बड़े बड़े भाषण किए थे, एक भी नहीं हो पाया। इसलिए जनता काफ़ी आक्रोशित है और हम भी चाहेंगे कि इन सब मुद्दों पर मुख्यमंत्री Hemant Soren जी संज्ञान ले, अन्यथा आने वाले समय में उग्र आंदोलन होगा, झारखंड की लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम होगी। दूसरा विषय है कि लॉ एंड ऑर्डर तो बिल्कुल समाप्त हो गया है। आज आप देखिए कि कितनी घटनाएं होती, उग्रवादी लोग बढ़ चढ़कर सीना तान कर रोड में घूम रहे हैं, अपराधी रोड में घूम रहे हैं, मुख्यमंत्री आवास शिबू सोरेन के आवास के सामने गो हत्या हो रही है, तो कोयला चोरी, लोहा चोरी, मतलब सारा चीज़ इतना भ्रष्टाचार बढ़ गया है। ब्लॉक में जाइए, सीओ ऑफिस में जाइए, बीडीओ ऑफिस में जाइए, कहीं कोई काम ना रहा, बिना पैसा का कोई काम नहीं हो रहा।
तो ये थे हमारे साथ आजसू के सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी। आपने साफ शब्दों में सुना कि जो ज्वलंत मुद्दे अभी झारखंड में थे, चाहे वो जेपीएससी की बात कर लें या बेरोजगारी की बात कर लें या भाषा विवाद की बात कर लें, तमाम मुद्दों को लेकर ये लोग बजाबते राष्ट्रपति से मिले थे और सब झारखंड के हर एक इशू से उनको अवगत करा, कराया था कि अगर इस पर सॉर्ट आउट नहीं हो पाता है मामला तो हो सकता है कि और भी उग्र हो सकता है झारखंड, इससे लॉ एंड ऑर्डर और भी बिगड़ सकती है, इसलिए इसको जल्द से जल्द सॉर्ट आउट किया जाए। उसको मद्देनजर देखते हुए आज अमिताभ चौधरी को भी दिल्ली तलब किया गया। आगे बताते हैं कि क्या कुछ उसमें अपडेट होकर आता है। फिलहाल हमें आदेश दीजिए दिल्ली से NEWSWING के लिए अमित।
Uh, Giridih is a small place, and uh, we have like very less facilities in terms of you know education and this kind of infrastructure. It came to our mind that basically uh, there should be good opportunities for the students of Giridih, those who are leaving the town and going outside for you know studies, their higher studies and their education. I wanted my son to start with the coding classes. So I researched it online, I got through all the reviews and everything. Then I got in touch with the White Hat representatives and I was very happy with the progress and all how he was doing. So then I thought that why not to implement it in our school so that all the students are able to learn, you know, this thing.
I started coding because we can make our uh, thoughts real. We can interact with the computer. White Hat Junior is helping me to create a web browser.
And I think uh, on this part, White Hat is actually leading, uh, you know, on this, this coding platform. It is definitely a very good platform and one should implement in every school.